लंबी जुदाए जार दिनादा जार यो रबा बड़े लंबी जी जार बंदा करना चाल झाल झाल मेरे वेली फीकू माजू छोकी तेली कुले बुहे आ जान दे जान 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 असलाम लेकुम नासरीन प्रोग्रम तमाज शाम में मैं हूँ पाथ शेवास खान लहुर के जतने भी शेहरी हैं जतने भी बासी हैं उनके लिए इंटर्टेनमेंट का बहुत बड़ा जरीया है वो हमारे कामाज हैं फिल्मे हैं और फनकारों के साथ लहुरी की बहुत जादा दिली वाबस्तकी है और जितनी बे लोहर के बासी है उनकी एफिलेशन है बहुत छादा फंकारों के साथ और वो इने देख देकर खुश होते हैं बड़ी दाद देते हैं लोहर का स्टेज जो है वो बड़ा मारूफ है लोहर के फंकारों में बहुत जादा टैलenट मوجود है लेकिन सूर्टियाल ये है कि फनकारों के साथ जो रवया है हकुमत का उसमें कितनी बेहतरी आई है उनके लिए कितनी गादरसी मौजूद है हकुमत के दिल में और दूसरा ये कि उनकी फुलाह बहबूत के लिए कितने एकदामाद उठाए गए हैं क्योंके फनकार ही होते हैं जो किसी भी एक जगा का पेगाम दूसरी जगा लेके जाते हैं तरहाद पार भी फनकारों की आवाज़ें घोचती हैं आपको याद भी होगा कि मलका तरन्म नौर जहां की जो वफात के बाद किस हद तक बैरूने मुलक भी अफराद ने और सरहत पार भी लोगों ने किस हद तक अफसोस का इ shaving किया था लहाज़ा ये इंबेस्डर होते हैं अमन के सफीर हैं जितने भी हमारे फनकार होते हैं ये अमन के सफीर होते हैं तो इन सफीरों के साथ हकुमत का रवईया कितना बहतर है उसमें कितनी बहतरी आई है इनकी फ्लाव बैबूत के लिए कितने काम किये जा रहें और बिल्खुस जो मुस्तिक फंकार हैं चुके लहुर में बहुत बड़ी फंकारों की बहुत आदाद भी मुझूद है जो कसम पुर्शी की जिन्दगी बुजारती है और इन बेस्टर्स के साथ अमन के सफीरों के साथ जो एक जगा का पैगाम दूसरी जगा लेकि जाते हैं जो सारी अमर अपना इंडस्टी को टाइम देकर अवाम की इंटरथेन्मेंट के लिए काम करते हैं को आते हैं आपको खाब देते आपको खाब दिखाते हैं उन के लिए हकम्त की जानिप से उनको क्या खाब दिखाए जाते हैं क्या बेहतरी उस- confirmいます बहुत है और ये बहुत करें के लिए उनको मजीदड में घुरिए को मुझत कुछ देर बाद कुछ लमहाद बाद हमारे साथ तरनुम नाज साहिबा मुझूद होगी किसी तारुफ की मौतास नहीं है अजीम गायक है पाकिसान की कुछ देर बाद वो भी हमें जॉइन करेंगी मैं गुफ्तकू का अगाज है कमल साहिब ऐसे करता हूँ कमल साहिब असलाम लेकाम वालेकम असलाम ची कमल साहिब बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया कमल साहिब ये फरमाईएगा किस हद तक बेहतरी आई है आपके उन एजंडाज में जो फलाह बहबूत से मतलिका है जिसमें आप मुस्तिक फनकारों को अकॉमोडेट भी करते है उनके लिए बेहतरी का काम भी करते हैं और आपने तो सारी उमर सक्रीन की बहुत ज़्यादा खित्मत भी की है इस सारे जमन में बहुत सारी आपकी फैन फाल्विंग भी है तो आप उनके दर्द को उनके मसायल को बेहतर समझती है सबसे पहले तो मैं आपका शुक्री एदा करना चाहूंगी कि अपने एक बार फिर मुझे मौकद दिया है कि मैं अपने कुलीस के साथ और अपने अवाम के साथ बराहे रास्त बात कर सकूँ मैं बढ़ान करना चाहिए है जी तो हम हम हर वकत अपने फनकार की फलाह बर्बूद के लिए सोचते रहते हैं काम करते रहते हैं से अपने कहा कि पुछ फंकार किस्म पूर्सि की हालत में जिन्धी बसर कर रहे थे तो यह पहली ग्रॉजमिन की नून की जिन्होंने फंकारों की बेहतरी बहुत साक्दाम हों किसी तोर काम । कि अमर की वजा से लिए बीमारी सकते हैं थे हमें फंड के जरा किया है कि मतली बेसिस पे उनको फंड जो है दिये जाएं जिससे बहुत आ हमारे आर्टिस्ट मुस्तफीद भी हुए और एट लिस्ट उन्हें थोड़ा बहुत सुकून भी जिन्दगी मिला कि अगर हमें काम नहीं मिल रहा तो हकूमत हमाई प्रस्ती कर रही है और ये पहली हकूमत है पाकिस्तान की तारीख में जो फंकारों की सरप्रस्ती कर रही है जैसे आपनी आख़वार में आपने पढ़ा होगा कि वजिरादम साब ने इसको एक इंडस्ट्री का एक सनत का दरजा दे दिया है तो मैं कहते हैं समझती हूँ औ और इसे एक सनत कर दर्जा दे दिये जिसके लिए मैं और हमारे सारे साथी पूरे पाकिस्तान के जमारे फंकार हैं वो दिन रात इस कोशिश में लगे हुए थे कि हुकूमत की सरप्रस्ती होनी चाहिए शोबिस के कल्चर के हवाले के लोगों से जिसमें मेडिकल भी है जो आर्टिस्टों को फ्री किया जाता है कि बहुत सा ऐसे फंकार जो बिमार हो जाते हैं और डिजर्विंग होते हैं तो उनका जो है इलाज पे जितना भी मावज़ा आए पंजाब हकूमत अवफा की हकूमत जो है वो बरदाश करती है और उनका इलाज किया जाता है तीसरे य होगा के जैसे हमारे fun card पर चेक लेने जाया करते थे फिर इसको ट्रैजरी इसमें जाते थे आफिसमें जाते थे उसके बाद बैंक में जम्म कराते थे तो काफी fun card को तकलीफ जो है तकलीफ का सामना करना पड़ता था खिदमत card से ये होगा कि इसके सासाथ उनको A.T.M. कार्ट जी मल जाएंगे और वो बाकी जो हमारे मुल्क में काम करने वाले हदरात ہیں जो समझें कि पेंशन्स ले रहे होते हैं जो जाते हैं A.T.M. कार्ट के जरिए अपनी रखूम बाहर निकाल लेते हैं इस तरह अब फंकारों के लिए यहाद चुक्रिया आपने जॉविंट किया आप चुछे रिभल के चांवाइं मुझा थेया मुझक फनकारों के लिए जो सारी उमर सक्रीन की दूर्सामत में जा रहे हैं या मजीद उनमें क्या भेठीक जरूड़त डेंखें आप ग्ता बहुतर्ग हैं कंTI कर conspirator किये जवर्मिन ने भी मगर जिस तरह होने चाहिए वो नहीं हुआ हमारे बहुत बड़े नाम नुसरत फादली खाने पूरे वर्ल्ड में दुनिया में नाम फेज ऑफ पाकिस्तान थे वो एंड मैंने मलका तरहन नोर जहां एक फेज ऑफ पाकिस्तान और यह वो लोग हैं जि सामल को छोड़के सारा टाइम पूरे का पूरा अपना वक्स कर देते हैं इंडस्ट्री के लिए मगर उस तरह जिसा गवर्मिन्ट बाहर के मुल्कों में करती हैं इदारे बनाती हैं बगाइदा दोर पे उनकी हर चीज़ का ख्याल रखा जाते हैं उनके इलाज का उनके खर पुरसाने हाल कोई भी दिए होता और कमन साहिबा क्योंकि खुद जो हैं वो इससे दर्दे दिल लगती हैं कि वो तो आर्टिस्ट हैं और जिनका हुआ वह बड़े चंद लोग हैं जिनके साथ ऐसा हुआ होगा मगर मेजॉरिटी बहुत डिस्टर्ब रही हमारे साथ वह न पुर्शों कि तो रस रही हैं जायर सी बसाधे बाता है आप और्यंड हरे की लाइफ में आते हैं हर आ्टिस्ट की जिनकी में आते हैं और उनको कहला नहीं जोड़ा जाता कोई गुवर्मेंट से बेही रास्ता नहीं चोढ़ती हैं कि उपकर दिकर करले इसा है सब उससा पर दाइजासे तो जो है वो इंडस्ट्री यहां से खतम होगी पाकिस्टा लाहर से पेशली तो इंडस्ट्री बंद है और वहां पर जो इतने चूले बंद होए में घरों कि वो कभी किसी को नजर नहीं आए जो जो इतने लेक्ट वो जो हैं लोग काम कर दे हमाले जो गरीब तबका होता है, उसमें लाइट वाले होते हैं, कैमरामेंज होते हैं, मारे लिक्षियें वाले होते हैं, लिरिसिस्ट होते हैं, डिरेक्टर्स होते हैं, उनका हाल देखिए जरा जाके, उनके घर में तो पता नहीं तो वक्ती रोटी भी नहीं हैं, तो कौन सी गवर्मेंट कौ सा काम कर रही है, I don't know. मुझे नहीं पता कैसे काम होता है, जो लोग काम करते हैं, जिनकी कौमें, जो जिन्दा रखती हैं, अपने लोगों को, हम तो सारी प्यार करती है, अपनी गवर्मेंट से, वो उनके लिए क्या करते हैं, फंकार भ्रादरी के लिए, इस्पेशलि जिन् माज़त के साथ, माज़त के साथ, मैं कता कलामी की माफी चाहती हूँ, मेरे खालेक्शन के मदिया जी अबराड बहुत ज्यादा रही, अबराड बहुत ज्यादा रही है, पाकिसाम से इंटरेंट टच्च नहीं रहीं, नहीं रहीं ना, पाकिसाम मदिया इसलिए आपको अं ने गया मेरा आपने नाम लिया नुस्ता फत्यली साहब का आपने नाम लिया मैडम नूर जहां साहबा का यह हमारे दो वो लेजंड्स हैं जो अलहमदुलिल्ला अलहमदुलिल्ला जो बहुत वैल ओफ थे और उनको वो डिजर्विंग कैसिस नहीं थे और ना उन्होंने के लिए बिल्कुल बात नहीं है आपने नाम चूस नहीं किया नाज़िया आप साथ रही है नाज़िन शौट ब्रेक लेंगे बरेक के बाद वापस आते हैं तो गुफ्तकों का अगाज यहीं से शुरू करेंगे जहांसे यह मुनकता हुआ शौट ब्रेक हमारे साथ रहीग झालो हुआ